नमस्ते, मेरा नाम Dr Prerna Gupta है। मैं एक इनफर्टिलिटी और ivf कंसल्टेंट हूँ। मैंने अपनी पढ़ाई AIIMS New Delhi से करी है और मैं दिल्ली में कार्यरत हूँ। आज हम बात करेंगे donor egg IVF के बारे में। हम जानेंगे कि ये donor egg IVF ट्रीटमेंट क्या होता है, ये नॉर्मल ivf ट्रीटमेंट से कैसे अलग होता है, किन पेशेंट्स को ज़रूरत होती है इसकी और इसकी सक्सेस रेट्स क्या होती हैं। तो हम donor egg IVF के बारे में जो इसकी सेवन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो let's get started.
donor egg समझने के लिए पहले हमें समझना पड़ेगा कि क्या हमें donor eggs की ज़रूरत है या नहीं। तो donor eggs की ज़रूरत हमें तब हो सकती है जब हमारे खुद के एग्स, donor eggs मतलब किसी और के एग्स हम ले रहे हैं, तो जब हमारे खुद के एग्स में आइदर क्वालिटी का फ़र्क है कि हमारी क्वालिटी अच्छी नहीं है या फिर हमारी क्वांटिटी, क्वांटिटी मतलब हमारा नंबर ऑफ एग्स सही नहीं है। क्वालिटी जो डिपेंड करती है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीज़न क्वालिटी का होता है वो एज होता है। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है हमारी क्वालिटी ऑफ एग्स डिक्लाइन करती जाती है। तो हमारी क्वालिटी ऑफ एग्स में अगर हमारी उम्र 40 के ऊपर है तो हमारी क्वालिटी ऑफ एग्स इतनी अच्छी नहीं रहेगी। क्वालिटी ऑफ एग्स इसलिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज उसी से हमारी चांसेस ऑफ प्रेगनेंसी रेट बढ़ते हैं। जैसे जैसे हमारी क्वालिटी डिक्लाइन करती है हमारी प्रेगनेंसी रेट्स कम होती जाती है, बट उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारा risk of miscarriage. Risk of miscarriage मतलब हमारे अबॉर्शन के चांस, वो जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है, क्वालिटी डिक्लाइन करती जाती है, रिस्क ऑफ अबॉर्शन भी हमारा बढ़ता जाता है। तो क्वालिटी ऑफ एग्स अगर हमारी पुअर है, हमारी एज ज़्यादा है, तो हमें donor eggs की ज़रूरत है। दूसरी क्वांटिटी, क्वांटिटी जो हमें पता चलती है वो एक टेस्ट है जो हम बार बार डिस्कस करते हैं, AMH। AMH मतलब एंटी मुलेरियन हार्मोन। अगर आपका एंटी मुलेरियन हार्मोन लो है, अगर आपका एंटी मुलेरियन हार्मोन एक से कम लेवल का है, तो फिर आपको donor eggs की ज़रूरत पड़ सकती है। ज़रूरी नहीं है कि जिनका सबका low AMH है उनका donor eggs हो, लेकिन अगर आपकी उम्र भी ज़्यादा है, आपका AMH भी लो है, तो हाँ आपको ज़रूरत पड़ सकती है कि हाँ हम आपका donor eggs करें। तो अगर आपका क्वालिटी पुअर है, क्वांटिटी पुअर है, तो ये वन रीज़न है हमारा डोनर IVF करना। कई पेशेंट्स में जेनेटिक डिजीजेज होती हैं कि फैमिली में जेनेटिक डिजीजेज हैं जिनका हम पीजीडी या पीजीएस से ट्रीटमेंट नहीं करना चाहते, या फिर हम अफोर्ड नहीं कर सकते पीजीडी पीजीएस, और हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे को ये जेनेटिक डिजीज़ ना हो, तो उस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए हम डोनर IVF की मदद ले सकते हैं।
फोर्थली, ये ट्रीटमेंट ज़रूरी नहीं है, बट कई पेशेंट जिनके रिकरेंट प्रेगनेंसी लॉसेज होते हैं, जिनके बार बार प्रेगनेंसी लॉसेज हो रहे हैं, कोई कारण नहीं मिल रहा है, तो उन पेशेंट्स में भी वो कई बार डोनर IVF की नीड लेते हैं, बिकॉज उन्होंने काफ़ी ट्रीटमेंट्स ट्राई कर चुके हैं बट उनको प्रेगनेंसी नहीं हो रही है एंड they feel कि शायद डोनर IVF से हमें बेटर ट्रीटमेंट मिलेगा। तो donor eggs अगर हमारी क्वालिटी पुअर है, जो एज ज़्यादा है, क्वांटिटी पुअर है कि हमारा AMH लो है, हमारा ओवरी की कोई सर्जरी हुई है, हमारी सिस्टेक्टमी हुई हुई है, तो हमारे जो नंबर ऑफ एग्स एक IVF में निकलते हैं वो बहुत कम निकलते हैं। हमारी कोई जेनेटिक डिजीज़ है जो हम प्रिवेंट करना चाहते हैं कि हमारे आगे के बच्चों को ना हो, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए हम डोनर IVF करवा रहे हैं। एंड फोर्थ, कई पेशेंट जिनके रिकरेंट प्रेगनेंसी लॉसेस हैं उसमें donor eggs करवाते हैं। तो ये हमें पता चल गया कि donor eggs की हमें नीड है या नहीं है। फिर donor egg ट्रीटमेंट है क्या? Donor egg ट्रीटमेंट का मतलब आप समझने के लिए हमें पता है कि बच्चा कैसे बनता है। बच्चा एग्स एंड स्पर्म्स को जोड़कर बनता है। स्पर्म्स आते हैं हस्बैंड से और एग आते हैं वाइफ से। ये नॉर्मली हमारी प्रेगनेंसी ऐसे बनती है। जब हमारे एग्स में कोई इश्यू है, चाहे क्वालिटी का चाहे क्वांटिटी का, जब हमारी एज ज़्यादा है, तो हम जब अपने एग्स यूज़ नहीं करना चाहते हैं तब हम वाइफ के एग्स ना लेकर किसी और वुमेन के एग्स लेते हैं, जिसको हम डोनर बोलते हैं। डोनर हमारी जो होती है, this is third party reproduction. Donor egg is third party reproduction कि हाँ, first party wife, second party husband के अलावा एक थर्ड पार्टी इन्वॉल्व है एक बच्चा बनाने के लिए, जिसमें तो उसको हम थर्ड पार्टी रिप्रोडक्शन या donor egg IVF कहते हैं। हमने किसी और वुमेन के एग्स लिए हैं बेबी बनाने के लिए, तो ये donor egg IVF है। उसके बाद ये एग्स देता कौन है? Who donates these eggs? Donor eggs देता कौन है? Donor eggs जो देती हैं वुमेन, वो यूजुअली यंग होनी चाहिए, बिकॉज हमने पढ़ा कि हमें क्वालिटी अच्छी चाहिए, क्वांटिटी अच्छी चाहिए। तो क्वालिटी और क्वांटिटी हमें तब मिलेगी जब हमारी एज एग्स की कम होगी। तो एज एग्स की कम करने के लिए वी टेक अ वुमेन जिसकी एज यूजुअली हम प्रेफर करते हैं कि वो 28 साल से कम उम्र की हो। यूजुअली हम मैरिड वुमेन लेते हैं। मैरिड वुमेन का रीज़न ये होता है कि वो फर्टाइल हो, वो फर्टाइल हो, उनके पहले बच्चे हुए हुए हैं, तो हमें पता है कि उनको इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम नहीं है, उनके खुद के बच्चे हुए हैं तो उनकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। So they are married, so we know they are fertile. उनके पहले बच्चे हुए हुए हैं तो हमें पता है कि उनके बच्चों में कोई कंजेनिटल अनॉमलीज नहीं है, उनके बच्चों में कोई डिफ़िकल्टीज नहीं आई हैं। तो ये वुमेन होती हैं, ये यूजुअली एजेंसीज़ के द्वारा ली होती हैं। आपको कहीं जाके सर्च नहीं करना पड़ता किसी के कि हमें एग्स चाहिए, ऐसा कोई नहीं होता। They are particular agencies, third party agencies होती हैं जो इन वुमेन्स जिन इन वुमेन्स के हम एग्स लेते हैं। जो एग्स लिए जाते हैं ये आइदर हम कमर्शियल भी हो सकता है, जैसे जिसमें आपका इन्वॉल्वमेंट है कि they are doing it for the purpose of money, या फिर हो सकता है कि they are doing it for the sake of, आप कह सकते हैं कि अगर आपके फैमिली में है। आईसीएमआर इसको मना करता है, बट लेकिन अगर आपके हस्बैंड के कोई रिलेशन में नहीं है, जैसे आपकी सिस्टर, आपकी भाभी, आपकी फ्रेंड, ये भी डोनेट कर सकती हैं। बट यूजुअली हम प्रेफर नहीं करते हैं because this creates lot of ethical problems later on in your life, because आपको पता है कि जेनेटिक मटेरियल कहाँ से आया है। तो यूजुअली वी प्रेफर कि आप एक एनोनिमस डोनर लें जो एक एजेंसी के थ्रू ली जाती हैं, जो यंग हैं, जिनकी क्वालिटी ऑफ एग्स अच्छी है, क्योंकि हमें पता है वो फर्टाइल हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि डोनर को क्या टेस्ट किया जाता है, हमें कैसे पता कि वो ठीक है या नहीं, उसकी एग क्वालिटी अच्छी है या नहीं। तो पहले सबसे पहले जो इनके टेस्ट किए जाते हैं डोनर के, वो होते हैं इनके रूटीन इन्वेस्टिगेशन जो नॉर्मल हमारे सबके होते हैं, हीमोग्लोबिन के, शुगर के, L F T, K F T, R F T, जो आपके नॉर्मल एनेस्थीसिया के इन्वेस्टिगेशंस होते हैं। इसके अलावा इनको जो वायरल डिजीजेज जैसे H I V, S T D, H I V, hepatitis B के टेस्ट जो होते हैं या फिर हेपेटाइटिस सी के टेस्ट जो होते हैं वो करे जाते हैं, ताकि ये कोई डिजीज़ कैरी नहीं कर रही है। इनको टेस्ट किया जाता है कि थैलेसीमिया की करियर तो नहीं है। इनको टेस्ट किया जाता है कि इनका ए एम एच वैल्यू क्या है, इनके नंबर ऑफ एग्स हमें कितनी एक्सपेक्टेंसी है कि हमें कितने मिलेंगे। बट हाँ, हम इनको हर जेनेटिक डिजीज़ के लिए टेस्ट नहीं कर सकते। हम if a patient wishes for it तो हाँ, हम कुछ कॉमन जेनेटिक डिजीज़ेस के लिए टेस्ट कर सकते हैं, बट हाँ, ये इंश्योर नहीं करा जा सकता कि हाँ ये कुछ भी कैरी डिजीज़ नहीं कर रही है, कोई जेनेटिक डिजीज़ नहीं कैरी कर रही है। नॉर्मल इनका अगर जो इनहेरिटेबल डिजीज़ेस होती हैं, जो अगर कोई सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ हैं वो हमने टेस्ट कर ली है, लेकिन कोई ये जेनेटिक डिजीज़ टेस्ट कर रही है वो हम टेस्ट नहीं कर सकते अनलेस हम इनके बहुत बड़े पैनल्स चलाएं। लेकिन क्योंकि इनके हमें पता है पहले बच्चे हुए हैं जो हेल्दी हैं, so we are very sure कि इश्यूज़ आपकी ऑफस्प्रिंग में भी नहीं आने चाहिए। उसके बाद पेशेंट्स एक बहुत ही कॉमनली मुझसे पूछते हैं कि अगर हम donor eggs ले रहे हैं तो इट मीन्स कि उनके तो एग अच्छे हैं, क्वालिटी अच्छी है, तो आप इनका ivf क्यों कर रहे हैं, आप नॉर्मली हमें डाल दीजिए बच्चा। तो नॉर्मली हम कैसे बच्चा डालें? ivf का मतलब है in vitro fertilization. In vitro fertilization मतलब एग्स एंड स्पर्म्स आपकी बॉडी के बाहर मिलेंगे। और नॉर्मली जैसे हमें पहले भी पता है हमारा एक सिंगल एग बनता है। अगर हम एक एग से और स्पर्म्स जोड़कर आपका प्रेगनेंसी करेंगे तो प्रेगनेंसी रेट्स बहुत ही कम आएंगी, सिर्फ 10 से 15% आएंगी। तो वो हमें नहीं चाहिए, हमें आपको 50-60% चांसेस प्रेगनेंसी के देने हैं। तो डोनर को भी वैसे ही स्टिमुलेट करा जाता है जैसे एक नॉर्मली ivf में होता है। डोनर के भी वैसे ही इंजेक्शन चलते हैं, उसके एग्स बनाए जाते हैं। हमें सिंगल एग नहीं, हमें एटलीस्ट 10-12 अंडे चाहिए। तो वो एग्स बनाकर फिर उनको निकाल के आपके पति के पानी के साथ जोड़कर फिर बच्चा बनाया जाता है। तो donor eggs में भी ivf ही करा जाता है।
फिर donor egg IVF कैसे करा जाता है? तो donor egg IVF एक नॉर्मल ivf की तरह ही करा जाता है, जिसमें डोनर के एग्स निकाले जा रहे हैं और जो आपका है, आपके हम लाइनिंग तैयार कर रहे हैं। लाइनिंग हम इसलिए तैयार कर रहे हैं, अगर आपका हम सिंक्रोनस कि हमने डोनर का ivf जिस दिन किया, जिस दिन आपके एग्स एंड बच्चा बनाया, उसी महीने में अगर आपको हम बच्चा डाल देते हैं तो हम उसी महीने में डोनर आपके और उनके पीरियड साथ में करते हैं, ताकि जब इनके एग्स निकाले जाएं तो आपकी लाइनिंग तैयार हो बच्चे को करने के लिए। लेकिन कई पेशेंट्स में हम अलग भी कर सकते हैं कि हमने डोनर के एग निकाल लिए, आपके पति के सब पानी में डाल के बच्चा बना लिया, उसको फ्रीज कर लिया और फिर बाद में आपको डाल दिया। तो हम दोनों तरीके से कर सकते हैं, हम फ्रेश donor IVF भी कर सकते हैं और फ्रोज़न भी कर सकते हैं। दोनों के सक्सेस रेट्स में कोई फ़र्क नहीं है। जब हम फ्रेश करते हैं तो हमें सिंक्रोनाइज करना पड़ता है कि आपका साइकिल और डोनर का साइकिल हमें सिंक्रोनाइज करना चाहिए कि आपके एग्स जब उनके डोनर के एग्स निकले तब आपकी लाइनिंग तैयार हो। तो दोनों ivf में अगर हम सिंपल बिना फ्रोज़न ivf करेंगे तो हमें सिर्फ डोनर का एक ivf साइकिल करना है, उनको स्टिमुलेट करना है, एग्स निकालने हैं, आपके पति के पानी के साथ बना के एम्ब्रियो बनाकर फ्रीज कर देना है और फिर आपके बाद में ट्रांसफ़र कर देना है। सिंक्रोनस साइकिल में हम क्या करते हैं कि डोनर का जब ivf की ड्रग्स चल रही हैं उसी टाइम आपकी लाइनिंग जो रिसिपिएंट है, जिसको जिसको बच्चा मिलना है, जो मदर है, उसकी लाइनिंग को हम ओरल दवाइयों से तैयार करते हैं कि उनकी लाइनिंग तैयार हो जब हम बच्चा डालें। तो इसमें हम सिंक्रोनाइज कर रहे हैं कि दोनों साथ में चल रहा है, तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन सक्सेस रेट्स में कोई फ़र्क ज़्यादा नहीं होता। तो donor egg IVF वैसे ही करा जाता है जैसे नॉर्मल ivf करा जाता है। अगर फ्रोज़न कर रहे हैं तो डोनर करके स्टिमुलेट उनका एम्ब्रियो फ्रीज कर लेते हैं, फिर आप आराम से जब आपकी साइकिल आए तब ट्रांसफ़र कर देते हैं। अगर हम फ्रेश कर रहे हैं तो आपके साइकिल और डोनर के साइकिल साथ लाए जाते हैं, डोनर को इंजेक्शन शुरू होते हैं, उनके अंडे निकाले जाते हैं दस बारह दिन तक और उन दस बारह दिन आपको लाइनिंग की दवाइयाँ चलती हैं। तो ऑलमोस्ट सेम ही साइकिल होता है, बट थोड़ा सा हमें सिंक्रोनाइजेशन करना पड़ता है। अब सबसे ज़रूरी बात कि सक्सेस रेट्स क्या होती हैं। जब हम donor IVF करते हैं तो हमारे चांसेस ऑफ प्रेगनेंसी कैसे रहते हैं। donor IVF में बिकॉज ये फर्टाइल वुमेन है, इनके पहले बच्चे अच्छे हैं, तो इनकी क्वालिटी और क्वांटिटी, हमारा क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों में ही कोई प्रॉब्लम होपफुली नहीं होना चाहिए। तो इस donor IVF में सबसे ज़्यादा सक्सेस रेट्स देखी गई हैं। donor IVF में एज हाई एज एक सिंगल ट्रांसफ़र में आपके 50 टू 60 परसेंट चांसेस होते हैं। सेकेंडली, इसमें चांसेस ऑफ फ्रीजिंग बहुत ज़्यादा होते हैं, बिकॉज आपकी क्वालिटी ऑफ क्वांटिटी अच्छी होती है तो चांसेस अच्छे होते हैं कि आपको फ्रीजिंग मिले। आपको अगर फ्रीजिंग ऑफ एम्ब्रियो मिलती है तो वो आपको एक्स्ट्रा आपको चांसेस देती है कि पर फ्रोजन एम्ब्रियो आपको अलग एक्स्ट्रा परसेंट प्रेगनेंसी रेट्स मिल जाती हैं। तो donor IVF में maximum chances of success rates रहते हैं।
It is something which can give your baby. अगर आपके इश्यूज़ हैं, अगर आपकी quality of quantity of eggs में है, तो आपको ऑलमोस्ट 50-60% ये चांसेस दे सकता है कि आपको अपना बेबी हो पाएगा। बेबी आपके ही यूट्रस में पलता है बिकॉज आपके यहाँ ट्रांसफ़र होता है। आपके अलावा किसी और को नहीं पता होता कि आपका डोनर ivf हुआ है। ये कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन होती है जो आपको, आपके हस्बैंड को और डॉक्टर को पता होता है। इसके अलावा आपकी फैमिली में किसी को इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाती है। डोनर ivf में हम इंश्योर करते हैं कि आपका ब्लड ग्रुप, आपके फीचर्स मैच करें ताकि आगे ज़िंदगी में आपको कोई प्रॉब्लम्स नहीं आए। डोनर ivf के बेबी को ऐसा कुछ भी अलग नहीं होता कि आपकी बॉडी उसको अडॉप्ट कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता। It it's basically you are carrying the child, तो आप ही उसकी मदर हैं। जेनेटिक्स आपकी नहीं होंगी, लेकिन एपिजेनेटिक्स मतलब कि एटमॉस्फेयर आप दे रहे हैं, तो आप ही बच्चे के आगे के डेवलपमेंट के लिए जिम्मेवार हैं। तो एक डोनर ivf अगर आपको ज़रूरत है तो आपको बहुत अच्छी प्रेगनेंसी दे सकता है। और जब आपको मातृत्व, मतलब आपको मातृत्व जो आपके चांसेस ऑफ प्रेगनेंसी इंक्रीज़ करता है, और सेकेंडली जो एक माँ बनने की आपकी जो इच्छा है, जब डोनर ivf जो आपको दे सकता है इतने हाई सक्सेस रेट्स के साथ, वो और कोई ट्रीटमेंट नहीं दे सकता। तो मेरा मानना है कि जब आपको ज़रूरत है तो इस ट्रीटमेंट से शर्माइए नहीं, सोचिए, मन बनाइए, लेकिन जब अगर मन बन गया तो पीछे मत हटिए और इस ट्रीटमेंट का ज़रूर लाभ उठाइए। होपफुली आपको ये इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, आपने कुछ नया ही जाना होगा। धन्यवाद।